गुड मॉर्निंग बेटा, good morning, very good morning. चलिए, अभी हमने ब्रांच अकाउंट में किया था DEBTOR SYSTEM, है ना, तब किया था सिर्फ गुड्स अगर हमने ब्रांच को कॉस्ट प्राइस पर भेजा है। ओके, अब हम करते हैं अगर हमने गुड्स इनवाइस प्राइस पर भेजा है, अगर हमने गुड्स ब्रांच को इनवाइस प्राइस पर भेजा है। चलिए सेकंड पार्ट अगर करते हैं DEBTOR SYSTEM में, ठीक है, हम कर रहे हैं कौन सा DEBTOR SYSTEM, कौन सा सिस्टम, DEBTOR SYSTEM, है ना। अब हम बात करते हैं when goods are sent, when goods are being sent to branch on invoice price basis. Invoice price समझते हो ना? हाँ जी, कौन सा सर जी? कॉस्ट प्लस मार्जिन, जो हमने स्टॉक एंड डेटर में किया था, यानी ब्रांच को झूठ बोलते हैं भाई, जैसे आपने बचपन में भी म-, अपने पेरेंट्स से झूठ बोला होगा ना कई बार कि भाई कोचिंग में गए, पढ़ने गए, स्कूल कहीं और चले जाते थे, तो वैसे ही झूठ बोला है हमने ब्रांच को कि भाई कॉस्ट इतनी नहीं है, इतनी है। क्यों झूठ बोला भाई? वहां तो इसलिए झूठ बोलते थे कि पिटाई नहीं हो, यहां झूठ बोलने का कारण क्या है कि अगर ब्रांच को सही प्राइस पता लग जाए अपना बिजनेस शुरू कर लेगा वो, तो भाई उसको सही कीमत ना पता लगे, नहीं। और अगर उसको सही कीमत पता लग जाती है तो सेल के हिसाब से वो देख लेता है, अच्छा इतना प्रॉफिट कमा रहे हैं, तो उसका बोनस बढ़ जाता है, उसके इंसेंटिव बढ़ जाते हैं, तो हम उसको इतना इंसेंटिव नहीं देना चाहते, तो वही पर्पस था, है ना, इसलिए हम इनवाइस प्राइस बेसिस पर भेजते हैं, यानी कॉस्ट प्लस एक मार्जिन, अपना एक मार्जिन, मतलब एक आर्बिट्रेरी, एक नोशनल मार्जिन जोड़ देते हैं, ठीक है। देन तो ये ध्यान रखना, हम क्या बनाएंगे सबसे पहले ब्रांच अकाउंट। तब जो ब्रांच अकाउंट बनाओगे हेड ऑफिस की बुक में सेम पैटर्न पर, कोई चेंज नहीं, लोडिंग, लोडिंग का कॉन्सेप्ट सेम। हेड ऑफिस के बुक में क्या बनाओगे, ब्रांच अकाउंट। हाँ जी, जब गुड्स भेजोगे ओपनिंग स्टॉक होगा, जो जो चेंजेस हैं यहां जाएगा टू बैलेंस बीडी, है ना, क्या आएगा टू बैलेंस बीडी। चल डेबिट में क्या आ जाएगा मेरे पास, स्टॉक, स्टॉक का ओपनिंग बैलेंस कौन सी प्राइस पर आएगा? ये इनवाइस प्राइस पर। मतलब अगर हम ये कहें सपोज कॉस्ट प्राइस मेरी सौ रुपए की है, है ना, और इनवाइस प्राइस मेरी है मान लो एक सौ पच्चीस की, तो लोडिंग होगी पच्चीस रुपए। लोडिंग का मतलब क्या होता है? जितना रुपए मैंने झूठ बोला है, यानी अपना मार्जिन, तो ये एक सौ पच्चीस रुपए पर होगा। और जो मैंने गुड्स भेजा <coughs> ब्रांच को, branch debit to goods send to, to goods send to branch, ये भी आईपी पर होगा, है ना भाई, ये भी आईपी पर होगा, ठीक है। क्लोजिंग स्टॉक, अब ये भी आईपी पर होगा। चलो अब हमें क्या एडजस्टमेंट करनी होगी इसमें, ताकि हमें क्या एडजस्टमेंट करनी होगी ताकि हमारा प्रॉफिट सही आए। तो देखो जो हमने भेजा सौ रुपए का गुड्स एक सौ पच्चीस रुपए में, है ना, सौ रुपए का गुड्स एक सौ पच्चीस में भेजा, उन्होंने सेल करी तो यह रेमिटेंस में आएगा, यहाँ रेमिटेंस में आता है ना बाय रेमिटेंस, ये मैं आपको समझा ही चुका हूं। रेमिटेंस में क्या क्या आता है ब्रांच में? Cash sales, cash collection from debtor, insurance company से पैसा आया, कोई एसेट बेच के आया, माइनस मेरे खर्चे, तो ये नेट सेल आ जात, नेट आ जाती थी। तो ये मैं आपको बता चुका हूं कि यहां पर ऑटोमेटिकली कैश सेल्स और क्रेडिट सेल रिकॉर्ड हो जाती है, ठीक है, वो सेल प्राइस पर रिकॉर्ड होगी, है ना। अब एक्चुअल में प्रॉफिट तो तभी आएगा ना, एक्चुअल में प्रॉफिट तो तभी आएगा ना जब ये कॉस्ट पर आए। तो जितना लोडिंग हमने इसमें ऐड किया हुआ है वो क्रेडिट कर देते हैं सारा का सारा, उसको क्या लिख देते हैं हम, by goods send to branch, कितना पार्ट, लोडिंग वाला पार्ट। ओके, ये समझ में आ गया क्रेडिट क्यों कर रहे हैं हम। जैसे स्टॉक एंड DEBTOR SYSTEM में समझाया था कि भाई जितना इसमें एक्सेस है वो मैंने कमा लिया, एक्चुअल तो सौ रुपए का गुड्स है ना, भाई यहाँ बेसिकली कैश सेल्स और क्रेडिट सेल दोनों आ जाती है ना, डायरेक्ट नहीं आती, आपको समझा रखा है क्रेडिट सेल कैसे आती है, ठीक है, डायरेक्ट नहीं आती, ध्यान रखना, ठीक है। यहाँ तो बेसिकली दोनों आ जाती हैं। तो सेल अगर मान लो एक सौ तीस रुपए की है तो है तो कॉस्ट प्राइस सौ रुपए का माल, तो सौ रुपए का एक सौ तीस में बेचा, प्रॉफिट तो तीस रुपए आना चाहिए ना, पर एक सौ पच्चीस रुपए दिखा रहा हूं। ओके, तो पच्चीस रुपए मैं यहां पर क्रेडिट कर देता हूं, पच्चीस रुपए मैं यहां पर क्रेडिट कर देता हूं, यानी लोडिंग वाला पार्ट। तो ऑटोमेटिकली क्या होता है, ये सौ रुपए पर बन जाता है। हो गया क्लियर, तभी तो मेरा प्रॉफिट सही आएगा। चलिए, तो जितना ओपनिंग स्टॉक है वो मैंने बेचा इस बार, जितना ओपनिंग स्टॉक है वो बेचा है, इसमें शामिल है, तो उस पर भी लोडिंग क्रेडिट हो जाएगी। किस नाम से, स्टॉक रिजर्व। किस नाम से, स्टॉक रिजर्व।
यानी same loading on opening stock, loading on opening stock, ठीक है भाई। अब जो बच गया गुड्स, भाई हमने दोनों पर लोडिंग क्रेडिट कर दी, तो जो बच गया उस पर अगली बार कमाएँगे, क्योंकि हमने सारा थोड़ा ना बेचा है माल, तो आपने तो क्रेडिट कर दिया, अब आप डेबिट कर दोगे किस नाम से, वही stock reserve to stock reserve, है ना, यानी लोडिंग ऑन क्लोजिंग स्टॉक, ये आ जाएगा लोडिंग ऑन क्लोजिंग स्टॉक। बोलो क्लियर है बेटा? सेम प्रोसेस है, ओपनिंग और गुड्स सेंड की लोडिंग क्रेडिट करोगे, क्लोजिंग स्टॉक की लोडिंग डेबिट करोगे। अब रिटर्न होगी तो रिवर्स हो जाएगी अपने आप, या रिटर्न यहाँ से माइनस कर देना ऑलरेडी, अगर कोई रिटर्न है तो इसी में से माइनस करके दिखा दिया करो, तो नेट गुड्स सेंड आ जाएगा, अपने आप लोडिंग नेट पर आ जाएगी। ठीक है बेटा, चलिए ये तो बिल्कुल क्लियर है, जैसे स्टॉक एंड डेटर में था। अच्छा दूसरी बात ये ध्यान रखना, जब आप वर्किंग नोट में, जब आप वर्किंग नोट में मिसिंग इंफॉर्मेशन के लिए बनाओगे मेमोरेंडम, तो बाकी सब तो सेम है। जब मेमोरेंडम स्टॉक अकाउंट बनेगा, जब मेमोरेंडम स्टॉक अकाउंट बनेगा ना, ठीक है, तो वो बनेगा इनवाइस प्राइस पर, वो बनेगा एक ही प्राइस पर, क्योंकि मेमोरेंडम स्टॉक अकाउंट हम केवल मिसिंग इंफॉर्मेशन के लिए बनाते हैं अपने लिए। ये केवल, ये डबल एंट्री का पार्ट नहीं होता है, ये सिर्फ एक तरह से प्लस माइनस, ये एक तरह से हम देखते हैं कि ओपनिंग कितना था, इतना भेजा, इतना बेच दिया, इतना बच गया, ठीक है। तो ये सारा बनेगा आईपी पर, always to be prepared at invoice price. अगर सेल इनवाइस प्राइस से ज्यादा पर है तो सेल को आईपी पर लिखना पड़ेगा। चलो जैसे टू बैलेंस बीडी आ गया, ओपनिंग स्टॉक, हमने कितना माल भेजा उनको, तो गुड्स सेंड टू ब्रांच, है ना, नेट जो वापस आया, जो वापस आया वो हट जाता है। चलिए यहाँ पर कितना उन्होंने बेच दिया, दोनों सेल आती है ना, कैश और क्रेडिट, तो ये ध्यान रखना, ये हमें किस पर लिखना है, आईपी पर, ये हमें इनवाइस प्राइस पर लेना है, ओके। बाकी closing stock, sales are recorded at invoice price, क्योंकि स्टॉक अकाउंट पूरा एक ही प्राइस पर बनेगा, बस इस बात का ध्यान रखना है, ओके। तो ये मैं लिख देता हूं ताकि ध्यान रहे, मेमोरेंडम स्टॉक अकाउंट, ठीक है, under DEBTOR SYSTEM, under DEBTOR SYSTEM should be prepared, should be prepared on invoice price, ठीक है, राइट, बोलो क्लियर है। चलो अब दूसरा बनेगा गुड्स सेंड टू ब्रांच, वो जैसे पहले बनता था same, goods send to branch account. इसका बैलेंस चला जाएगा ट्रेडिंग अकाउंट में, इसका बैलेंस चला जाएगा ट्रेडिंग में। देखो पहले एंट्री बनाई branch debit to goods send to branch, तो यहां जाएगा by branch net invoice price पर, है ना। अब लोडिंग, आपने लोडिंग क्रेडिट करी ना by goods send to branch loading, तो goods send to branch to branch, goods send to branch to branch, ठीक है। लोडिंग ऑन गुड्स सेंट, ये आईपी, ये नेट होता है, ध्यान रखना, रिटर्न माइनस करने के बाद, ठीक है, या रिटर्न क्रेडिट कर देना, बात एक ही है। तो ये जो बैलेंस आएगा इसका मतलब हम अपने ट्रेडिंग में से क्रेडिट कर देंगे, यानी टू परचेजेस, परचेज में से माइनस कर दो या ट्रेडिंग के क्रेडिट में दिखा दो। ओके, हेड ऑफिस अपने ट्रेडिंग अकाउंट में जो गुड्स ब्रांच को भेजता है वो परचेजेस में से हटा देता है कि मैंने ये बेचा नहीं है, मैंने ये बेचा नहीं है, ठीक है। एक बार मैं दोबारा बता दूं, हेड ऑफिस जब अपने पास ट्रेडिंग अकाउंट बनाता है तो डेबिट में क्या लिखता है, ओपनिंग बैलेंस। हेड ऑफिस, ये हेड ऑफिस की बात कर रहा हूं मैं, कितना उसने खरीदा है ना, कितना उसने सेल करा लोकल मार्केट में और कितना बच गया, तो ये जीपी आता है उसका, ठीक है भाई। अब देखो मान लो उसने 100 यूनिट खरीदे और उसमें से उसने 80 बेच दिए, तो 20 बच जाने चाहिए, सपोज 15 बचे, तो जो 5 बेचे नहीं और ना ही बचे ब्रांच को भेजे, तो वो हम यहां से या तो माइनस कर देते हैं या क्रेडिट में डाल देते हैं, goods sent to branch, goods sent to branch 5 unit, क्योंकि इस पर प्रॉफिट अलग निकालना होता है ताकि मैं डिसीजन ले सकूं। सर जी एक बार बताओ अलग क्यों कर रहे हो, इसे में रहने दो और ब्रांच का प्रॉफिट इसे में आ जाए, ऐसा करो। नहीं, क्योंकि मुझे ये देखना होता है कि किस ब्रांच से प्रॉफिट आ रहा है, किस ब्रांच से लॉस आ रहा है, ताकि मैं डिसीजन ले सकूं। जिस ब्रांच से लॉस आ रहा है मैं उसको बंद कर दूंगा, और जिस ब्रांच में प्रॉफिट आ रहा है और ज्यादा आ रहा है तो उसके मैनेजर को रेमुनरेट कर दूंगा, मोटिवेट करूंगा। तो इसलिए जो गुड्स ब्रांच को भेजते हैं वो परचेज में से माइनस कर देते हैं या ट्रेडिंग में क्रेडिट अलग से, ताकि इसमें मर्ज ना हो, और फिर ब्रांच का प्रॉफिट अलग निकाल लेते हैं। ओके क्लियर बेटा? चलो ये हो गया हमारा goods sent to branch on IP. अब इस पर एक क्वेश्चन कर लेते हैं, एक बार इसको नोट कर लो। चलिए बेटा अब आ जाओ, क्वेश्चन नंबर है थर्ड का बी पार्ट। ये इंस्टीट्यूट के स्टडी मटेरियल पर है, पेज नंबर 13.26, पेज नंबर 13.26 इंस्टीट्यूट का मटेरियल पर, और हमारे स्टडी मटेरियल का है आपका पेज नंबर 2.30। चलिए करें। ये कह रहा है take figure from illustration 3A। चलो पीछे आ जाते हैं, प्रिपेयर ब्रांच अकाउंट, ठीक है, फॉलोइंग डेटर मेथड। चलो भाई आ जाओ बैक टू द पवेलियन। अब एक बार 3A पढ़ते हैं। तो वो कह रहा है ये वाला क्वेश्चन डेटर मेथड से करो। चलो क्या कहते हैं, Harrison of Chennai has a branch at New Delhi to which goods are sent 20% above cost. इसका मतलब क्या, हमेशा ध्यान रखना, 20% अबव कॉस्ट यानी जो लोडिंग है आपकी वो परसेंटेज के बाद जो दिया हो उसको मान लिया करो। अगर 20% अबव 20% ऑफ आईपी तो आईपी को 100 मान लो, अबव कॉस्ट है तो कॉस्ट को 100 रुपए मान लो। लोडिंग कितनी है इस पर, 20% कॉस्ट का, यानी 100 रुपए का 20%, तो मेरी इनवाइस प्राइस हो गई 120 रुपए। ठीक है, अब लोडिंग क्या कहोगे, कॉस्ट का तो वन बाई फिफ्थ है, है ना, और 20 रुपए 120 का वन बाई सिक्स है। तो जब आपको कॉस्ट प्राइस दी हो तो 1/5 जोड़ दो, आईपी दी हो इनवाइस प्राइस तो 1/6 निकाल लो, लोडिंग आ जाएगी। चलिए, branch makes both cash and credit sale, branch expenses are met partly from head office partly by branch. ठीक है, कुछ हेड ऑफिस करते हैं बाकी हम कर देते हैं। Statement of expense incurred by branch every month, ठीक है, हर महीने हम उनको भेज देते हैं कि भैया ये रिकॉर्ड कर लो। चलिए क्या कह रहा है, ये आपको डिटेल दे रखी है एक साल की। Cost of, cost of goods sent to branch at cost, इसका मतलब मैंने जो गुड्स ब्रांच को भेजा वो 2 लाख रुपए की कॉस्ट का है ना, तो 20% का मतलब क्या था, वन बाई फिफ्थ।
One by fifth of cost, ठीक है। तो इसमें वन बाई फिफ्थ जोड़ दोगे, वन बाई फिफ्थ जोड़ दोगे तो आईपी बन जाएगी। Goods received by branch till इकतीस दिसंबर 2011 एट आईपी 2,20,000, यानी आईपी का माल मैंने कितना भेजा, वन फिफ्थ जोड़ दो, मैंने 2,40,000 रुपए का माल भेजा और उनके पास 2,20,000 तक पहुँच गया, इसका मतलब 20,000 रुपए का माल रास्ते में है। तो जो रास्ते में है मैंने तो भेज दिया, उसको क्लोज स्टॉक मान के चलते हैं, भाई पहुँच जाएगा, अगले साल पहुँच जाएगा। तो आपके पास स्टॉक पड़ा हुआ हो या रास्ते में हो, बात तो एक ही है। तो अगर हमने भेजा है 2,40,000 का, उनके पास 2,20,000 का पहुँचा है, तो इसका मतलब 20,000 का माल अभी ऑन द वे है, तो उसको हम क्या कहेंगे, closing stock. Credit sale for the year invoice price पर है कितनी, 1,60,000, कितनी है, 1,60,000। हाँ जी, कितना अमाउंट, नहीं कितना है ये, 1,65,000, ये फिगर जारी रही, 1,65,000 है, ये है आपकी 1,65,000। चलिए, cash sales for the year at invoice price, ये भी इनवाइस प्राइस पर है। Cash remitted to head office, expenses paid by head office, okay, bad debts 750 के, balance as on opening closing, okay, opening है और क्लोजिंग है, ओपनिंग है और क्लोजिंग है। हाँ जी, 25,000 का ओपनिंग बैलेंस कॉस्ट पर है, 28,000 रुपए का इनवाइस प्राइस पर क्लोजिंग है। ध्यान रखना इसमें गुड्स इन ट्रांजिट शामिल नहीं होगा, वो अलग से है, ये तो वहाँ पर जो गुड्स है उसकी बात कर रहा है। डेटर्स का ओपनिंग क्लोजिंग, कैश का ओपनिंग क्लोजिंग। शो द, अब आ गया, अब तो हमें क्या करना है, ब्रांच अकाउंट बनाना है। ओके, चलिए थर्ड बी को लेते हुए, हाँ जी, हेड ऑफिस की बुक में, हाँ जी, आप प्रिपेयर करोगे ब्रांच अकाउंट। ओके, हाँ जी भाई, ये तो आप हमेशा लिख लिया करो ना, particulars amount, particulars amount, okay, debit credit करो फटाफट। सबसे पहले हाँ जी DEBTOR SYSTEM फॉलो करना है हमें। कौन सा सिस्टम फॉलो करना है? DEBTOR SYSTEM, डायरेक्ट मेथड कह सकते हो इसको। चलिए to balance BD, opening balance देख लो भैया। हाँ जी, स्टॉक का, स्टॉक का, डेटर्स का और कैश का बताओ कितना है। स्टॉक कितना है देखो जल्दी से। हाँ जी, स्टॉक का है ओपनिंग बैलेंस, कॉस्ट है पच्चीस हजार, है ना, तो वन फिफ्थ ऑफ कॉस्ट जोड़ोगे, वन फिफ्थ ऑफ कॉस्ट जोड़ दोगे तो पच्चीस हजार में वन फिफ्थ जोड़ोगे पांच हजार, तो तीस हजार आईपी बन जाएगी। मेरी बात समझ में आ रही है? पच्चीस हजार पे कॉस्ट है, इसका वन बाई फिफ्थ ऑफ जोड़ोगे तो बन जाएगा मेरे पास तीस हजार। बोलो क्लियर है? चलिए डेटर्स आईपी पर आ गया thirty two seven fifty, thirty two seven fifty और क्लोजिंग कैश पांच हजार। ये ओपनिंग बैलेंस आ गए। बोलो भाई। चलो अब हमने कितने रुपए का गुड्स भेजा? Branch debit to goods sent to branch. अगर ब्रांच ने कोई हेड ऑफिस को वापस कर दिया तो यहीं से माइनस कर दिया करो, ठीक है। बताओ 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 जल्दी। हमने उनको भेजा दो लाख रुपए की कॉस्ट का, हमने उनको भेजा दो लाख रुपए की कॉस्ट का प्लस बीस परसेंट यानी वन फिफ्थ, आप जोड़ दो कितना हो गया, टू लाख फोर्टी थाउजेंड का गुड्स मैंने उनको भेजा आईपी पर, इनवाइस प्राइस पर, इनवाइस प्राइस पर। बोलो क्लियर है? उनके पास दो लाख बीस हजार का पहुंचा है ना, तो इसका मतलब बीस हजार closing stock as a stock as a goods in transit, तो यहां आ जाएगा गुड्स इन ट्रांजिट, यहां आ जाएगा गुड्स इन ट्रांजिट। हाँ जी, गुड्स इन ट्रांजिट, ठीक है, बीस हजार रुपए का आईपी का माल। चलो अति उत्तम, अब ध्यान से क्रेडिट सेल, हाँ जी, एक लाख पैंसठ हजार की है, है ना, क्रेडिट सेल एक लाख पैंसठ हजार की है और कैश सेल्स है, अच्छा ये दो दोनों नहीं आएंगे ना डायरेक्टली, कैश रेमिटेड आता है डायरेक्टली दो लाख बाईस हजार पाँच सौ। तो अब क्या लिखोगे, cash account debit to branch, यानी by remittance, by remittance. Remittance में क्या क्या आता है, कैश सेल्स और कैश कलेक्शन फ्रॉम डेटर्स। कितना आ रहा है देखो ध्यान से, दो लाख बाईस हजार पाँच सौ। बहुत ध्यान से समझना जरा, two lakh twenty two thousand five hundred, ठीक है भाई, ओके। अब इसमें कैश सेल्स कितनी है वो देख लो एक बार। हाँ जी, कैश सेल्स कितनी कह रहा है वो, कैश सेल्स फिफ्टी नाइन थाउजेंड की है, कैश सेल्स है उसकी फिफ्टी नाइन थाउजेंड की। तो बाकी तो होना चाहिए कैश कलेक्शन फ्रॉम डेटर्स ही, कैश कलेक्शन फ्रॉम डेटर्स यही होना चाहिए, है ना, राइट भाई। और वैसे भी आप निकाल सकते हो कि दो लाख बाईस हजार पाँच सौ हमने भेजे, कुछ और तो है नहीं, तो बैलेंसिंग फिगर कितनी आ गई आपकी, फिफ्टी नाइन थाउजेंड आप माइनस कर दो, तो ये आ जाएगा दो लाख बाईस हजार पाँच सौ माइनस फिफ्टी नाइन थाउजेंड, तो ये आ गया एक तिरसठ पाँच सौ। तो ये आ गया बैलेंसिंग फिगर। बोलो भाई समझ में आ गई मेरी बात, है ना। <coughs> क्योंकि हेड ऑफिस को जो पैसा भेजते हैं, हेड ऑफिस के पास जो पैसा आता है ब्रांच से, वो दो ही होते हैं मेन, कैश कलेक्शन और कैश सेल्स। हाँ, इंश्योरेंस कंपनी से पैसा आया, एसेट सेल के बेच के पैसा आया, माइनस खर्चे, तो नेट तो आ ही जाता है, पर वो अलग नहीं है मेरे पास, तो इसलिए हमने इसको कैश कलेक्शन मान लिया। ठीक है भाई, बोलो क्लियर है पार्ट। चलिए अब और क्या क्या है, क्रेडिट सेल डायरेक्ट आती नहीं है, ठीक है। अच्छा, expenses paid by head office, जो हेड ऑफिस ने खर्चे करे, इसका मतलब हेड ऑफिस ने पैसा भेजा ब्रांच को, तो हेड ऑफिस की एंट्री पास करेगा, debit the receiver, credit what goes out, branch debit to cash, expenses by head office. कितना कितना अमाउंट है देखो, बारह हजार। कितना अमाउंट है, बारह हजार। ओके हो गया भाई। चलिए अब क्लोजिंग देख लो क्या क्या है।
बैड डेट्स नहीं आते। क्लोजिंग स्टॉक अट्ठाईस हजार रुपये का आएगा, क्लोजिंग डेटर्स छब्बीस हजार, हाँ जी, क्लोजिंग स्टॉक ट्वेंटी एट थाउजेंड का है ना, क्लोजिंग डेटर्स और क्लोजिंग कैश। देखो क्लोजिंग डेटर्स कितने के मेरे पास, ट्वेंटी सिक्स थाउजेंड, ओके यही है। चलिए क्लोजिंग कैश देखो ढाई हजार रुपये का, ओके। चलो अब लोडिंग निकाल लो आप। ओपनिंग स्टॉक की लोडिंग क्रेडिट होगी, ओपनिंग स्टॉक की लोडिंग क्रेडिट होगी, जो माल भेजा उसकी लोडिंग क्रेडिट होगी, यानी उस पर मैंने जो कमाया, ओके। एक्चुअल में तो कॉस्ट इसकी पच्चीस हजार है ना, एक्चुअल में तो इसकी कॉस्ट दो लाख है ना, तो जो मैंने झूठ बोल के कमाया वो क्रेडिट आ जाएगा। तो ये तो तब आएगा, इसका मतलब क्या है, एक मिनट एक मिनट मैं यहां लिख देता हूं पहले, by stock reserve, by stock reserve, यानी लोडिंग ऑन ओपनिंग स्टॉक कितना है पच्चीस हजार पर एक बटा पांच, पांच हजार, ठीक है। By goods sent to branch कितनी लोडिंग है ये चालीस हजार। चलो ये तब सही होगा जब मैंने ओपनिंग और जो भेजा सारा बेच दिया, तब तो सही है। अब इसमें से जो बच गया तो वो, वो अनरियलाइज डेबिट कर दोगे टू स्टॉक रिजर्व, यानी अगली बार कमाओगे। कितना है क्लोजिंग स्टॉक, बीस हजार और अट्ठाईस हजार, बीस हजार और अट्ठाईस हजार। अब ये आईपी है, इनवाइस प्राइस है, तो आपको बताया है इनवाइस प्राइस है, हाँ जी, कितना आएगा इनवाइस प्राइस पर, एक बटा पांच कॉस्ट का, एक बटा छह आईपी का, है ना, तो वन बाई सिक्स आ जाएगा, वन बाई सिक्स, समझ में आ गई, ऑफ आईपी। बोलो क्लियर है। वन बाई फिफ्थ कॉस्ट का, वन बाई सिक्स आईपी का। जब कॉस्ट से आईपी पे जाते हैं तो ऊपर वाला नीचे जोड़ देते हैं। क्या कहना चाह रहे हैं हम, लोडिंग वन बाई फिफ्थ है कॉस्ट का बीस परसेंट, तो ये हो जाएगा one by six of IP, यानी ये नीचे ऐड हो जाता है। बोलो समझ में आ गई बात भाई, ठीक है। चलो ओपनिंग स्टॉक की गुड्स एंड की क्रेडिट कर दी हमने, ठीक है, और क्लोजिंग स्टॉक की हमने डेबिट कर दी, ठीक है बेटा। चलिए तो बाकी बैलेंस आ जाएगा मेरे पास नेट प्रॉफिट।
ओके चलिए चेक कर लो कितना आ रहा है। हम्म, पाँच हज़ार, चालीस हज़ार, दो बाईस पाँच सौ, बीस हज़ार, अट्ठाईस हज़ार, छब्बीस हज़ार, ढाई हज़ार, यह आ गया तीन लाख चवालीस हज़ार। चलिए माइनस कर दो फटाफट से जल्दी। तीस हज़ार माइनस बत्तीस सात सौ पचास माइनस पाँच हज़ार माइनस दो चालीस माइनस बारह हज़ार माइनस के आठ हज़ार। तो ये आ गया हमारे पास, हाँ जी, नेट प्रॉफिट। ये आ गया सोलह हज़ार दो सौ पचास, ये आ गया सिक्सटीन थाउजेंड टू फिफ्टी। हो गया बेटा क्लियर? चलो एक बार नोट कर लो फटाफट, फिर आगे और समझाता हूँ मैं आपको जल्दी। चलिए बेटा प्रॉफिट हमारे पास आ गया, देखो एक बार से ये सोलह हज़ार दो सौ पचास का प्रॉफिट आ गया। अब हमें क्या करना है, हमारा आंसर कंप्लीट हो गया, बट सिर्फ एक समझाने के लिए, ठीक है, हमें कोई मिसिंग इंफॉर्मेशन की आवश्यकता नहीं है, ओके। बट फिर भी अगर हम बात करें तो वर्किंग नोट में अगर बनाए memorandum cash account, memorandum cash account बनाए और दूसरा बनाए हम मेमोरेंडम डेटर्स अकाउंट, ओके, है ना भाई, बना कर देखें ताकि हम एक बार समझ जाए कॉन्सेप्ट की रिकनसाइल भी हो रहा है या नहीं हो रहा। तो देखो मेमोरेंडम कैश का फटाफट देखो, ओपनिंग बैलेंस है आपका पाँच हजार, ओपनिंग बैलेंस है पाँच हजार, है ना, ओके। और कैश सेल्स कितनी हुई, cash account debit to sales देखो 59,000 की कैश सेल्स है, है ना, और डेटर से कितने पैसे आए, कैश कलेक्शन फ्रॉम डेटर्स हमने निकाले हैं अभी 163,500, है ना। ओके, ये हमारे डेटर से पैसे कलेक्ट हुए, ये हमारे डेटर से पैसे कलेक्ट हुए। ओके, हेड ऑफिस को भेज दिए, head office debit to cash remittance, नहीं भाई कितने भेजे हमने, 2,22,500, ये हमने रेमिटेंस हेड ऑफिस को भेज दिए। लो भी पकड़ो, क्लोजिंग कैश आ रहा है मेरे पास 2500 का। क्लोजिंग कैश देखो 2500 का है। चलिए इनका टोटल कर दो जल्दी से, तो ये आ गया भैया 5000 प्लस 59,000 प्लस एक तिरसठ पाँच सौ, तो ये आ गया 2,27,500, 2,27,500 माइनस के ढाई हज़ार माइनस के 2,22,500, तो ये हो गया। हाँ जी, बैलेंस कितना आ रहा है, 2,500। अब ये बैलेंस क्या इंडिकेट करेगा, ये बैलेंस इंडिकेट करेगा कि हमने खर्च कर दिए ब्रांच ने, एक्सपेंसेस बाय ब्रांच। ओके, ध्यान से देखो, क्योंकि हमने ना क्या करा था, रेमिटेंस में से ये माइनस करके कैश कलेक्शन निकाल लिया था, तो ये टैली हो गया। अब ब्रांच अकाउंट में ओपनिंग हमने डेबिट में दिखाया है, क्लोजिंग क्रेडिट में, तो ये ऑटोमेटिकली खर्चे रिकॉर्ड हो गए, अलग से आपको रिकॉर्ड करने की जरूरत नहीं पड़ी। ठीक है, चलो यहां से ये समझाना था मुझे। और अच्छा, डेटर्स अकाउंट में देखो ओपनिंग बैलेंस कितना है, फटाफट से डेटर्स का ओपनिंग बैलेंस देखो कितना है, 32,750 है ओपनिंग बैलेंस, है ना। ओके, और क्रेडिट सेल देखो कितनी है, credit sale debtor debit to sale, credit sale, हाँ जी देखिए ये है 1,65,000 की। ओके, क्रेडिट सेल है ना। और डेटर से पैसा कितना आया, डेटर से पैसा कितना आया, हाँ जी कैश कलेक्शन फ्रॉम डेटर्स, हाँ जी ये आया 1,63,000, तो cash account debit to debtors लिखते हैं। डेटर से पैसा कितना आया है, 1,63,500, cash collection. Okay, bad debts देखो कितने थे हमारे, bad debts account debit to debtor, 750 रुपए के बैड डेट्स थे, बैड डेट्स देखो, ठीक है भाई, हाँ जी। और क्लोजिंग बैलेंस देखो कितना है डेटर्स का, क्लोजिंग बैलेंस Twenty six thousand. चलो अब आप कहोगे ये सर जी टैली हो जाना चाहिए, एक लाख पैंसठ हज़ार प्लस बत्तीस हज़ार सात सौ पचास, एक लाख सत्तानवे हज़ार सात सौ पचास, एक लाख सत्तानवे हज़ार सात सौ पचास, ठीक है, माइनस के छब्बीस हज़ार, माइनस के सात सौ पचास, माइनस के एक तिरसठ पाँच सौ, तो ये हो गए आपके, हाँ जी, सात सौ पचास प्लस एक तिरसठ पाँच सौ प्लस के छब्बीस हज़ार, माइनस करोगे one ninety seven seven fifty, तो ये हो गया सात हज़ार पाँच सौ। अब आप बताओ क्या होगा, ये बैलेंसिंग फिगर आ रहा है, है ना, बैलेंसिंग फिगर आ रहा है, क्या होगा ये सात हज़ार पाँच सौ, बोलो, सोच के बताओ जरा। हाँ जी सोच के बताओ भाई, बैड डेट्स हो गया, कलेक्शन हो गई, है ना, तो ये होगा बेसिकली डिस्काउंट, ये बेसिकली होगा डिस्काउंट, ठीक है भाई। चलो इसकी ज़रूरत नहीं थी, आपका प्रॉफिट आ गया था, फिर सर क्यों बना रहे हैं? इसलिए बना रहे हैं ताकि मैं आपको रिकंसाइल समझा सकूं, एग्जाम में इसकी आवश्यकता है नहीं, ठीक है, क्योंकि ओपनिंग क्लोजिंग कलेक्शन और क्रेडिट सेल दे रखी है हमें, हमारा काम हो गया, बट आपको समझाने के लिए मैं समझाता हूं, ठीक है। क्या क्या देखो, हमारे पास क्रेडिट सेल, हमारे पास क्रेडिट सेल कितनी है, एक लाख पैंसठ हजार, हमें रिकॉर्ड करनी है क्रेडिट सेल एक लाख पैंसठ हजार मुझे रिकॉर्ड करनी है, हमें क्रेडिट सेल रिकॉर्ड करनी है एक लाख पैंसठ हजार, और खर्चे रिकॉर्ड करने हैं बैड डेट्स के साढ़े सात सौ, है ना, और डिस्काउंट के, डिस्काउंट के सात हजार पाँच सौ, ये रिकॉर्ड करने हैं, तो ये ऑटोमेटिकली रिकॉर्ड हो जाएंगे। ये अमाउंट कितना आ रहा है, एक लाख पैंसठ हजार माइनस सात सौ पचास माइनस साढ़े सात हजार, यार है एक छप्पन सात सौ पचास, ठीक है भाई। हमें ये रिकॉर्ड करना है, क्रेडिट सेल रिकॉर्ड करनी है ब्रांच अकाउंट में और खर्चे रिकॉर्ड करने हैं। तो देखो जरा क्या हो गए, क्या हो गए, है ना। कैश कलेक्शन फ्रॉम डेटर्स एक तिरसठ पाँच सौ क्रेडिट है, एक तिरसठ पाँच सौ क्रेडिट है, एक लाख तिरसठ हजार पाँच सौ क्रेडिट है कि भी पैसे आगे डेटर से लेने कितने हैं डेटर से छब्बीस हजार और लेने, तो ब्रांच का क्रेडिट बैलेंस कितना है एक लाख तिरसठ हजार पाँच सौ प्लस छब्बीस हजार, है ना, one lakh eighty nine thousand five hundred, ये क्रेडिट है। डेबिट कितना है बत्तीस सात सौ पचास, डेबिट है बत्तीस सात सौ पचास, तो नेट क्रेडिट कितना हुआ? एक छप्पन सात सौ पचास, तो ये नेट क्रेडिट हुआ। समझ आ गई होगी ना? तो इसका मतलब ये अमाउंट क्या इंडिकेट कर रहा है? ऑटोमेटिकली रिकॉर्ड कर लिए क्रेडिट सेल और खर्चे डिस्काउंट। बोलो बात समझ में आ गई? सर जी सर जी रुको, आपने जो कैश का खर्चा किया वो तो रिकॉर्ड हुआ ही नहीं। एक्सपेंस बाई ब्रांच ढाई हजार, ये भी रिकॉर्ड हो गया बच्चों, ये भी रिकॉर्ड हो गया। कैसे? कैश का ओपनिंग क्लोजिंग बैलेंस। कैसे? कैश का ओपनिंग और क्लोजिंग बैलेंस। देखो ध्यान से, कैश का ओपनिंग कितना लिखा था? पांच हजार और क्लोजिंग ढाई हजार, है ना? तो डेबिट आपका ढाई हजार से बढ़ गया, खर्चे ऑटोमेटिकली प्रॉफिट को रिकॉर्ड कर दिया, तो क्रेडिट सेल रिकॉर्ड हो गए, डिस्काउंट हो गया, बैड डेट्स हो गया और खर्चे, ये सब रिकॉर्ड हो गए। समझ में आ गया? कहीं आपको ये तो नहीं लग रहा कि सर सिलेबस ज्यादा है? भाई सिलेबस तो है ही ज्यादा, कि दिमाग में ये आए कि सर जी सागर जैसा सिलेबस है, है ना, कैसे पढ़ेंगे? सागर, देखो ध्यान से सुनो, मेरे को एक दो पंक्तियां याद आ रही हैं। सागर जैसा सिलेबस है, नदी जितना पढ़ते हैं भाई, हम तो सिलेक्ट कर लेते हैं ना, ट्रेंड बना लेते हैं, अबे भाई ये आएगा, ये नहीं आएगा, ये नहीं आएगा, वो आएगा। तो सिलेबस तो सागर जैसा है, और कितना पढ़ते हैं? नदी के पानी के बराबर पढ़ते हैं हम। और फिर मार्क्स कितने आते हैं? मार्क्स कितने आते हैं? चुल्लू भर पानी के बराबर। नहीं भाई, आप यही तो कहते हो ना कि सागर जैसा सिलेबस है, नदी के पानी के बराबर हम पढ़ते हैं, और एग्जाम में कितना करके आते हैं? एक गिलास में जितना पानी आता है उसके बराबर करके आते हैं। मार्क्स आते हैं चुल्लू भर पानी के बराबर, जिसमें हमारा डूबने को मन करता है। तो ये मत सोचो कि हमें इतना सारा सिलेबस कैसे करना है, हो जाता है। मेरी बात समझ में आ रही है? हो जाता है, बस आप करते चले जाओ, करते चले जाओ। Do your best, forget the rest. आगे बात समझ में? भाई करोगे तभी तो कुछ होगा, बगैर करे थोड़ा ना कुछ होने वाला है। ठीक है, चलो आगे बढ़े। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं, सेम आ जाओ, क्वेश्चन नंबर फोर पर आ जाओ। चलिए क्वेश्चन नंबर फोर पर आ जाओ इसी बात पर। हाँ जी, पढ़ने में मजा आ रहा है बिल्कुल, कोई दिक्कत हो तो बताना। चलो पढ़ें। Selwell who carried on retail business opened a branch, opened a branch, आगे बात, ओपनिंग बैलेंस नहीं होगा भाई, नई ब्रांच खोली है, है ना, तो जब नई दुकान खोली है आपने तो पिछला सामान थोड़ा ना आपके पास होगा, भाई अगर आपने कोई नई शॉप खोली है तो इसका मतलब ये थोड़ा है कि ओपनिंग बैलेंस होगा। कैसे होगा भाई? जब आपने उद्घाटन आज करा है, सब रिश्तेदारों को बुलाया है, तो अब माल रखा है, अब बेचोगे तो बचेगा ना आगे। पिछले साल तो वहां पे किसी और की दुकान थी या था ही नहीं, कंस्ट्रक्शन अभी हुई है, है ना। तो जब नई दुकान खोली है तो कहां से आएगा ओपनिंग? अभी तो हमने क्या करा, हवन किया है। अभी तो हमने क्या करा है, हवन किया है, लोगों को बुलाया, मिठाइयां बांटी हैं, नहीं भाई, लोगों से वो शगुन कलेक्ट किया है, हाँ भाई हाँ भाई हाँ, बधाई हो बधाई हो बधाई हो। नहीं तो फिर जब पिछले साल कुछ था ही नहीं तो ओपनिंग कहाँ से आ जाएगा? ठीक है, तो ओपनिंग में जब ओपन किया होता है तो ओपनिंग बैलेंस नहीं आता। क्लियर हो गया? चले, where all sales were on credit, सारा उधार माल, चलो भाई नई दुकान है, आओ भाई आओ, आओ भाई आओ, उधार माल ले जाओ, लाइन लगी है, ठीक है, एक बार ले जाओगे तो फिर बार बार याद करोगे, कल को पैसे भी दोगे क्योंकि दुकान चलानी है हमें। चलिए, all goods required by branch were supplied from head office, भाई सारा माल मैं भेजूंगा, खबरदार तुम्हें कुछ नहीं खरीदना, ठीक है। Ten percent above cost, above cost आ गया, तो अगर मैं कॉस्ट प्राइस सौ रुपए मानूंगा तो मेरी लोडिंग हो जाएगी दस रुपए, तो जो अबव हो वो मान लेते हैं हम, ठीक है। तो इनवाइस प्राइस हो गई एक सौ दस। चलो, तो लोडिंग कॉस्ट का तो हो गया वन टेंथ, है ना, और आईपी का हो गया वन बाई इलेवन। तो ये तो हमेशा दिमाग में रखना ही, इसको एग्जाम में दिखाने की आवश्यकता नहीं होती है, ठीक है। चलो, the following were the transactions, जनवरी फरवरी मार्च, तीन महीने की बात कर रहे हैं। गुड्स एंड टू सॉरी, हमने माल भेजा, परचेस प्राइस चालीस हजार, पचास हजार, साठ हजार, ठीक है, जितने रुपए में खरीदा वो प्राइस दे रहा है, पर भेजा तो आईपी पर। Sales as shown by branch, ठीक है, ये सारी क्रेडिट सेल है। कैश रिसीव्ड फ्रॉम डेटर्स, और ब्रांच ने हेड ऑफिस को भेज दिया। जो भी पैसा डेटर से आया, क्योंकि कैश सेल्स तो है ही नहीं, इसलिए कह रहे हैं डेटर से जो आया हेड ऑफिस को भेजा। अच्छा, रिटर्न टू हेड ऑफिस, जो माल आया था हमने वापस भी कर दिया, बेकार है, हाँ रखो इसको, मैं कस्टमर को देकर अपना नाम नहीं खराब करूंगा, कस्टमर आके तो मुझे गालियां देगा ना, मेरे सर पर मारेगा ना, ये सर जी कैसे माल भेज दिया। तो भैया ये अपने पास रखो, हेड ऑफिस को बोल रहे हैं ब्रांच, ये मैं नहीं भेजने वाला कस्टमर को, कस्टमर वैसे ही देख के ही सड़ जाएगा, मना कर देगा, तो भैया ये तो वापस कर लो, ठीक है, right. The stock of goods, एक बात ध्यान रखना, जो वापस आता है वो गुड्स एंड से माइनस करके खत्म किया करो।
एक एंट्री क्यों बनाओ बेफालतू में? The stock of goods held by branch on 31 March 53,400 at invoice price, closing stock. Record these transaction head office book showing balances as on 31 March and branch gross profit. ठीक है, all working should form part of your solution. इसका मतलब पता है क्या था? सारी वर्किंग आपके सॉल्यूशन का पार्ट है। आगे नहीं लिखता है क्या, which becomes part of your marks. तो वर्किंग तो मेरे नंबरों का भाग बनेगा ही, तो मैं दिखाऊंगा ही। ठीक है, चलिए हेड ऑफिस के बुक्स में बनाना है। ठीक है, सारी ट्रांजैक्शन। ओके, तो अब मैं कैसे दिखा सकता हूं? ब्रांच अकाउंट बना के। साइलेंट है तो आप कोई भी मेथड लगा सकते हो। चलो हम तो भैया अभी अभी सीखा है हमने, तो हम तो ब्रांच अकाउंट बनाएंगे। चलो भाई ब्रांच अकाउंट बना लो, हम कब मना कर रहे हैं। ठीक है, चलिए आंसर टू क्वेश्चन नंबर 4, बिल्कुल सबसिक्वेंट था। तो हेड ऑफिस की बुक में DEBTOR SYSTEM फॉलो करोगे तो साइड में लिख दिया करो DEBTOR SYSTEM। ठीक है, हेड ऑफिस की बुक में, हेड ऑफिस की बुक में क्या बनाना है मुझे? DEBTOR SYSTEM, sorry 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 branch account, नाम होगा ब्रांच अकाउंट, नाम होगा ब्रांच अकाउंट। नहीं सुना है ना, नाम क्या है? शहनशाह, जानते ही होगे नहीं, तो नाम क्या है? ब्रांच अकाउंट, है ना। ठीक है, कहने की जरूरत ही नहीं है। ऐसा कहते हैं ना भाई नाम क्या है, अरे नाम नहीं जानते, शहनशाह हमारा नाम है। नहीं तो भैया जब सब जानते ही हैं तो फिर लिख दो ब्रांच अकाउंट, इसमें क्या है। चलो पर्टिकुलर अमाउंट आप लिख देना। अब मैं लिख रहा हूं direct to balance BD, to balance BD, क्या क्या आएगा? स्टॉक का, डेटर का, कैश का। मतलब ब्रांच को हम डेटर मान के चलते हैं, भाई हमने तुम्हें सब कुछ भेजा हुआ है तो तुम हमारे लेनदार, हमने तुमसे सब कुछ लेना, तुम्हारा जो है वो हमारा ही है, किस बात की मोह माया नहीं, ये सब तो ऊपर वाले का है, नहीं अभी तो भाई जो तुम्हारे पास है वो हमारा है। ठीक है, तो ब्रांच के पास कितना कैश है, है ना, कितना डेटर्स है। वो कहते हैं ना यार क्या मोह माया, सब कुछ यहीं रह जाना है, तो क्या मेरा क्या तेरा, ये नहीं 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 भाई, ब्रांच जो तेरे पास है वो मेरा है, इन बातों को छोड़ो। ऐसे कह के तो तुम सब कुछ ले जाओगे। ठीक है, अपनी बस कमीशन लो, सैलरी लो। चलो ठीक बात है, आ जाओ जरा मुद्दे के ऊपर।
आ जाओ जरा मुद्दे पर। हाँ जी, क्या कहना चाह रहे हैं? Goods sent to branch, opening balance नहीं होगा ना क्योंकि ओपनिंग नया है, तो चालीस हजार, पचास हजार, साठ हजार, कितने हो गए? डेढ़ लाख है ना। ओपनिंग बैलेंस में असर क्यों लिख रहे हो आप फिर ये बताओ? अरे मेरे भाई पैटर्न बनाने के लिए, ठीक है। नील, खुश, चलो नहीं लिखोगे नील तो भी चलेगा, ओके। चलिए, हेड ऑफिस ने ब्रांच अकाउंट बनाया, branch debit to goods sent to branch, to goods sent to branch, कितना बताओ? एक लाख पचास हजार की कॉस्ट का माल, ये कॉस्ट प्राइस है, तो वन बाई टेंथ ऑफ एक लाख पचास हजार। आगे बात समझ में? तो इनवाइस प्राइस बन गई आपकी, मैं यहीं लिख रहा हूं, क्यों सर जी यहां क्यों लिख रही हो बताओ, किस खुशी में, किसकी शादी है, क्यों लिख रहे हो आप, यहां आके क्यों नहीं लिख रहे? अरे मेरे भाई मेरे बच्चे, इसलिए लिख रहा हूं क्योंकि रिटर्न मुझे माइनस करके दिखानी है, मैं रिटर्न का अलग से कोई पंगा लेना नहीं चाहता, ठीक है। तो माइनस रिटर्न, आगे बात समझ में? रिटर्न कितनी है देखो जल्दी से फटाफट जरा, रिटर्न कितनी है देखो फटाफट, रिटर्न आ, ये आपकी है रिटर्न टू हेड ऑफिस बारह सौ, छः सौ, चौबीस सौ, बारह सौ, छः सौ, चौबीस सौ, कितने होते हैं सर जी? ये तो हो गए तीन हज़ार और ये बयालीस सौ I P पर है, तो इनवाइस प्राइस पर है, इनवाइस प्राइस पर है, तो इनवाइस प्राइस माइनस कर दो आप, क्या जा रहा है आपका, ठीक है। तो ये हो गए एक लाख पैंसठ हजार माइनस फोर्टी टू हंड्रेड, एक लाख साठ हजार आठ सौ। बोलो समझ आ गई? आप फोर्टी टू हंड्रेड को क्रेडिट में भी दिखा सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। चलिए हो गया, और बताओ। हाँ जी, सेल्स, ये क्रेडिट सेल है, तो क्रेडिट सेल तो डायरेक्ट आती नहीं है, है ना। कितना कैश कलेक्ट हुआ? बीस हजार, इक्यावन हजार, पैंतीस हजार, तो बीस प्लस इक्यावन प्लस पैंतीस, ये हो गए, हाँ जी, एक लाख छः हजार की सेल, ओके, कलेक्शन। तो हेड ऑफिस को भेजा, तो हम क्या करेंगे, पैसा आया आने दो, cash account debit to branch, branch में आ गया बाई कैश यानी बाई रेमिटेंस, ठीक है। इसमें क्या आता है बताओ? Cash collection from debtors, cash sales, assets की सेल से जो पैसा आया, इंश्योरेंस से जो पैसा आया, minus expense by branch, okay. तो मेरे पास सिर्फ कैश कलेक्शन फ्रॉम डेटर्स है, मेरे पास सिर्फ कैश कलेक्शन फ्रॉम डेटर्स है, आ रही है बात समझ में कुछ? कहीं लग रहा है कि सागर जैसा सिलेबस है? नहीं, सिलेबस सागर जैसा नहीं है। और अच्छा होता है तो होने दो, हम कौन से सागर से कम है, ऐसे कहो, ठीक है। हम भी तो सागर के मगरमच्छ हैं, ठीक है। तो कितना, अब इसमें कैश सेल्स नहीं है, क्यों नहीं है? कुछ खुद कह रहा है सारा माल उधार बेचा है ना, ना एसेट्स की सेल है, ना इंश्योरेंस कंपनी से कुछ पैसा आया, ना ब्रांच ने कुछ पैसे खर्च करने वाली बात कर रहे हैं अभी। तो कितना कैश डेटर से कलेक्ट हुआ, ठीक है भाई, एक लाख छह हजार, एक लाख छह हजार, ओके, एक लाख छह हजार। आगे बात समझ में? चलो अब क्लोजिंग स्टॉक लिख लूं मैं जरा। सर ओपनिंग नहीं है तो अरे भाई इस बार काम कराया तो सारा थोड़ा बेच दिया होगा, ओके। चलिए स्टॉक बताओ, दे रहा है स्टॉक का बैलेंस, स्टॉक का दे रहा है, स्टॉक का दे रहा है, है ना, 53,400, और ये इनवाइस प्राइस पर है 53,400। ये किस पर है? ये इनवाइस प्राइस पर है, ठीक है। ये किस पर है? इनवाइस प्राइस पर है। चलो अब डेटर्स का बनाओ जरा अपने आप, है ना। तो डेटर्स का क्लोजिंग बैलेंस चाहिए आपको, तो उसके लिए आपको वर्किंग नोट में आना पड़ेगा, है ना। नहीं भाई, आपको हमारे यहाँ आना पड़ेगा। नहीं, मेहमानों को कहते हैं ना, अगर आपको दावत खानी है तो हमारे यहाँ आना पड़ेगा। तो भैया अगर आपको ये मिसिंग इन्फॉर्मेशन चाहिए तो वर्किंग नोट पर आपको आना पड़ेगा, ठीक है। चलो आ जाते हैं, इसमें क्या दिक्कत है। Memorandum debtors account, memorandum debtors account, ठीक है। हाँ जी, to balance BD, opening nil. हाँ जी, debtor debit to sale, credit sale, credit sale, credit sale. Stock and debtor system में करो याद क्या आती थी, है ना, debtor account debit to branch stock, क्योंकि माल बिक रहा है तो स्टॉक अकाउंट कम हो जाता था, खैर आता तो डेबिट में ही था। बताओ जल्दी से, क्रेडिट सेल कितने की है, जल्दी, क्रेडिट सेल, हम्म, सेल्स सारी क्रेडिट है ना, अड़तीस हजार, बयालीस हजार, पचपन हजार, अड़तीस हजार, बयालीस हजार प्लस पचपन हजार, एक लाख पैंतीस हजार की ये एक टोटल क्रेडिट सेल है तीनों महीनों की। ये एक पैंतीस समझ में आ गई कहाँ से आया, ये किस किस खेत से आया? सर जी तीनों महीनों का टोटल करके आया, तीनों महीनों का टोटल करके आया, ठीक है। चलिए हाँ जी, आप बताओ, डेटर्स अकाउंट बन गया आपका। कैश कलेक्शन कितना हुआ? By collection, cash collection from debtors अभी निकाला था एक लाख छह हजार। तो सर जी एक लाख पैंतीस हजार का रामलाल को उधार माल बेचा, ला भी ला पैसे दे। अब अब ये तो ना कि पैसे ले, माल लेके खा जाएगा भाई, पैसे भी तो दे। तो एक लाख छह हजार उसने दे दिए, उनतीस हजार मैं दे दूंगा, वो ये कह रहा है तो ठीक है क्लोजिंग बैलेंस हम भी कहने दे देगा यार, कहीं भागा तो ना जा रहा है, ठीक है। तो ये मेरा आ गया क्लोजिंग बैलेंस, इसको बोलेंगे बैलेंसिंग फिगर। ओके, क्या बोलोगे? बैलेंसिंग फिगर 29,000। लिख दो वर्किंग नोट नंबर 1, क्या दिक्कत आ रही है बोलो, क्लियर है पार्ट। अब क्या बचा? कैश की कोई बात ही नहीं कर रहा क्योंकि जितना आया वो हेड ऑफिस को भेज दिया है ना। स्टॉक रिजर्व लोडिंग, चलो by goods sent to branch, by goods sent to branch, हाँ जी 1,60,800, 1,60,800, ये आईपी है, ये आईपी है, डिवाइड बाई 11, ठीक है, तो कितने आ गई? 14,618, 14,618। बात समझ में आ गई? 1,60,800, ये इनवाइस प्राइस है। इनवाइस प्राइस पर देखो कितनी आ रही है लोडिंग, मैंने लिखा था ना अभी 1/11, कॉस्ट का 1/10, आईपी का 1/11। चलो क्लोजिंग स्टॉक पर देख लो, stock reserve loading on closing stock 53,400, 53,400 पर 1/11, 4854, 4855 भी कर सकते हो, 53,400, 53,400 पर 1/11। बोलो क्लियर है? 53,400 पर, ठीक है भाई, बस खत्म। चलो प्रॉफिट निकाल दूं, तैयार हो? चलो करो। 14,618, 14,618 प्लस 1,06,000 प्लस 53,400 प्लस 29,000, तो ये आ रहा है मेरे पास दो लाख तीन हजार, दो two zero three zero one eight, ठीक है। ये आ जाएगा net profit transfer to general profit and loss account. चलिए माइनस फोर एट डबल फाइव, हाँ जी, ये आ गया आपका 37,363। ओके, बैलेंसिंग फिगर।
बोलो समझ आ गया? बिल्कुल मजेदार। सर जी जरा फटाफट रिकनसाइल और करा दो एक बार। क्रेडिट सेल मैंने रिकॉर्ड नहीं करी भाई, करी। एक लाख छह हजार collection from debtors plus closing stock, मैंने एक लाख छह हजार, ये एग्जाम में नहीं दिखाना रिकनसाइल, आपको समझाने के लिए। उनतीस हजार कैश इतना आया, इतना लेना है, तो इसका मतलब एक लाख पैंतीस हजार माइनस ओपनिंग नहीं है, तो ये क्रेडिट सेल है, क्रेडिट सेल देखो इतनी है, खर्चे कुछ है नहीं। तो बेसिकली ये मेरा ट्रेडिंग अकाउंट तो दिखता है, ओपनिंग बैलेंस है ना, ये गुड्स एंड परचेजेस है ना, क्लोजिंग बैलेंस, यहाँ पर सेल, कैश और क्रेडिट, प्रॉफिट। बोलो समझ आ गई बात? कितना आसान है, कहाँ सागर जैसा सिलेबस है, बेकार की बातें करते हैं, ठीक है, कितना आसान है। एग्जाम में पास होना तो बहुत ही आसान है, समझ में आ गई? बस सिर्फ आप करते चले जाओ, करते चले जाओ। चलो अब अगला आगे चले, चलो इसको नोट कर लो फटाफट से। चलिए आ जाओ क्वेश्चन नंबर 22 करें। चलो बहुत आसान है। Wide spread invoices goods to its branch at cost plus 20%। Cost plus या ऑन कॉस्ट बात एक ही है, है ना। क्या मतलब है इसका? 100 रुपए की कॉस्ट है, 100 रुपए की कॉस्ट है तो लोडिंग 20 रुपए, आईपी 120 है ना। 100 रुपए की कॉस्ट है तो कॉस्ट प्लस हो ऑन कॉस्ट, तो कॉस्ट को ही 100 रुपए मानते हैं, लोडिंग 20 रुपए तो आईपी हो गई 120 रुपए की, ठीक है। तो ये वन बाई फिफ्थ है कॉस्ट का और वन बाई सिक्स है आईपी का। चलो branch sells goods at for cash as well as credit, दोनों, नकद भी बेचते हैं उधार भी। Branch meets its expense out of cash collected from debtors and cash sales, remit the balance to head office after withholding दस हजार रुपए necessary for meeting immediate requirement of cash. Branch सारे खर्चे नहीं, छोटे मोटे टेढ़े मेढ़े कर देती हैं, जो डेटर से पैसा आता है और जो कैश सेल से आता है उसमें से, फिर दस हजार रुपये रोककर हेड ऑफिस को भेज देते हैं। क्यों भाई, किस खुशी में दस हजार रुपये रोकते हैं? नहीं, कोई बर्थडे पार्टी है, कोई शादी हो रही है, अरे कोई इमरजेंसी का खर्चा आ जाए तो हम कहाँ से करेंगे? ये थोड़ा ना कहेंगे खर्चे वाले को रुक जा, हेड ऑफिस से पैसा आने दे। तो दस हजार रुपये इमरजेंसी के लिए रख लेते हैं, यानी क्लोजिंग कैश। 31 मार्च को एसेट्स ये हैं, कैश इन हैंड दस हजार, डेटर्स ऊपर तीन जीरो यानी तीन लाख चौरासी हजार। स्टॉक आईपी पर फर्नीचर फिटिंग पांच लाख। चलो ध्यान से समझना, तो भाई कैश इन हैंड तो वही आ गया दस हजार जो कह रहा है। चलो during the accounting year invoice price of goods dispatched by head office to branch one crore बत्तीस लाख। एक करोड़ बत्तीस लाख का मतलब हो गया, हाँ जी, एक सौ बत्तीस लाख, ठीक है, का माल भेजा आईपी का। Out of the goods received by it the branch send back to head office. Branch ने कहा ये रखो अपना माल, खबरदार जो हमने खराब माल भेजा, हम क्या कस्टमर को खराब देंगे, ये रखो, हमें नहीं चाहिए, हम नहीं बेचेंगे, ठीक है। तो ये वापस आ गया आईपी का, ठीक है। Out of goods received by it the branch send to head office of goods invoice that. चलो other transaction during the year, cash sales, credit sale, cash collection by branch from credit customer, cash discount return by customer, sales return, bad debts expense by branch. बहुत खुशी। फर्स्ट जनवरी को the branch purchased new furniture of एक लाख रुपए, ठीक है, जिसमें for which payment were made by head office. Branch ने एसेट्स खरीदी, नया फर्नीचर एक लाख रुपए का, ओके, पेमेंट हेड ऑफिस ने कर दी। इकतीस मार्च, इकतीस मार्च दो हज़ार बारह को, ये क्रॉस वन होता है। ब्रांच एक्सपेंसेस छह हजार रुपए के were outstanding and were outstanding and cash in hand was again ten thousand. Furniture is subject to depreciation सोलह percent per annum on diminishing on diminishing balance method. चलो क्या मांग रहा है अब आपसे? Prepare branch account in the books of head office for the year इकतीस मार्च दो हजार बारह, ठीक है भाई। तो अकाउंटिंग ईयर नंबर है कौन सा हुआ, ग्यारह बारह। चलो तो हमें क्या बनाना है, ब्रांच अकाउंट बना ले। चलो आ जाओ भाई, हेड ऑफिस अपनी बुक में DEBTOR SYSTEM फॉलो कर रहे हैं हम। कौन सा DEBTOR SYSTEM, कौन सा DEBTOR SYSTEM? हाँ जी, हेड ऑफिस की बुक में क्या बनाओगे, ब्रांच अकाउंट। क्या बनाओगे, branch account for the year first January, first April से इकतीस मार्च, हाँ जी, दो हजार बारह। चलिए ध्यान रखना हमेशा बी पॉजिटिव। पॉजिटिव का मतलब कॉन्फिडेंट, अपने कॉन्सेप्ट पर भरोसा रखो। ये एक आप पक्षी से भी सीख सकते हो। कैसे सर जी, कैसी कैसी बातें कर रहे हो आप? अरे भाई तुमने देखा होगा अगर कोई पक्षी किसी पेड़ पर बैठा है और नीचे से कोई किसान लकड़ी काट रहा है तो वो पक्षी उड़ता नहीं है, उसको डर नहीं है कि वो मर जाएगा जब डाल गिरेगी तो, नहीं, वो क्या कहता है, काट, जितना मर्जी काटता रहे। जब जिस डाल पर बैठा है वो डाल टूटने लगेगी मैं उड़ जाऊंगा। क्यों? उसको अपने पंखों पर पूरा भरोसा होता है। मेरी बात समझ रहे हो? तो आप उससे सीखो। जब उसको अपने पंखों पर भरोसा है तो हमें अपने कॉन्सेप्ट पर भरोसा नहीं है क्या? तो इसलिए मैं आपको यही बात समझा रहा हूं कि हमें उनसे हर चीज सीखनी चाहिए कुछ ना कुछ, कि हमें अपने कॉन्सेप्ट पर इतना भरोसा हो कि जैसा मर्जी आ जाए, जो मर्जी किसान आ जाए, किसी भी तरह से काटने वाला, हम नहीं डरेंगे, है ना। चलो तो आ जाओ इसी बात पर लेते हुए, to balance BD, opening balance debtor system के हिसाब से, ठीक है भाई। क्या क्या आएगा देखो, ओपनिंग बैलेंस कितना है, हाँ जी ओपनिंग बैलेंस, हाँ जी ऑन 31 मार्च 2011, यानी ओपनिंग है, ओपनिंग है ये 2012 क्लोजिंग। तो कैश इन हैंड है 10,000, डेटर्स है 3,84,000। चलिए फटाफट, कैश 10,000, डेटर्स हैं 3,84,000 के, है ना। फर्नीचर है ना, ये बनाना है हमें at the end of for the year ending 31 मार्च 2012। चलो फर्नीचर देखो कितना है मेरे पास ओपनिंग, हाँ जी फर्नीचर का ओपनिंग बैलेंस देखो कितना है, फर्नीचर का ओपनिंग बैलेंस, हाँ जी 5 लाख, स्टॉक आईपी पर है 10,80,000। बोलो समझ आ गई बात भाई? ये सिर्फ हमने नोट डाउन करें, कितना आसान है। ओके, स्टॉक किस पर है, इनवाइस प्राइस पर है। चलो अब हमने माल कितना भेजा उसको, to goods sent to branch, to goods sent to branch, है ना, हमने ब्रांच को कितने रुपए का माल भेजा। ओके, देखो कितने रुपए का माल भेजा हमने ब्रांच को, एक करोड़ बत्तीस लाख का, यानी एक सौ बत्तीस लाख का, एक सौ बत्तीस लाख रुपए की आईपी का माल भेजा है। ओके, इसमें से रिटर्न उन्होंने रिटर्न कितनी कर दी देखो जरा, बहत्तर हजार रुपए की रिटर्न कितनी कर दी, बहत्तर हजार की। तो एक सौ बत्तीस लाख, एक सौ बत्तीस माइनस बहत्तर हजार, ये आ गया एक सौ इकतीस लाख अट्ठाईस हजार, एक सौ इकतीस लाख अट्ठाईस हजार नेट। आप एक सौ बत्तीस लाख दिखाकर बहत्तर हजार दिखा दो, कोई फर्क नहीं पड़ता, ठीक है। आगे बात समझ में, चलो हाँ जी, ये हो गए सारे, ठीक है भाई। चलो अब कैश सेल्स है तीन और दो पाँच, नाइन्टी सेवन लाख की तो कैश सेल्स है, और कैश कलेक्शन बाय ब्रांच अट्ठाईस लाख बयालीस हजार, तो नाइन्टी सेवन लाख यानी रेमिटेंस में आ जाएगा। हेड ऑफिस को कितना पैसा भेजा, कैश सेल्स है ना, कैश सेल्स देखो कितने रुपए की है, कैश सेल्स, ओके हाँ जी, cash collection from debtors, cash collection from debtors, कोई एसेट बेच के पैसा आया, कोई इंश्योरेंस से पैसा आया, माइनस मैंने खर्च कर दिए, ओके। चलिए नाइन्टी सेवन लाख है ना, और अट्ठाईस लाख बयालीस हजार, तीन और दो पाँच, नाइन्टी सेवन लाख, नाइन्टी सेवन लाख अट्ठाईस लाख बयालीस हजार, बोलो भाई यही आ रहा है, हाँ जी, नाइन्टी सेवन लाख और अट्ठाईस लाख बयालीस हजार, ठीक है, नाइन्टी सेवन लाख, तो ये हो गई एक सौ पच्चीस लाख बयालीस हजार, ठीक है। अब इसमें से खर्चे है ना, चलो एक काम करते हैं, हाँ जी रुको एक मिनट, कैश अकाउंट और बना लो आप, यह आ जाएगा बैलेंस सीडी, ठीक है भाई। कितना कैश है क्लोजिंग, कितने डेटर्स का बैलेंस है, कितना फर्नीचर, चलो क्लोजिंग कैश तो दस का ही है, क्लोजिंग कैश तो दस का ही कह रहा था मेंटेन। ये कैश डिस्काउंट यानी आएगा डेटर्स में आएगा, रिटर्न बाय कस्टमर डेटर्स में आएगा, ये भी डेटर्स में आएगा। Expenses paid by branch cash account में आ जाएगा। चलो ब्रांच ने फर्नीचर खरीदा था कितने का, एक लाख रुपए का, जो हेड ऑफिस ने पेमेंट करी है ना। अच्छा अभी देखते हैं, ब्रांच के खर्चे छह हजार रुपए के थे outstanding, cash in hand again दस हजार रुपए का था, तो इकतीस मार्च को छह हजार रुपए के खर्चे आउटस्टैंडिंग हो गए, समझ रहे हो। तो इसका मतलब closing balance liabilities expense outstanding, expense outstanding closing में आ जाते हैं ना। ओके, क्लोजिंग कैश सेम दस हजार। चलो अब आ जाओ वर्किंग नोट में। हाँ जी, मेमोरेंडम डेटर्स अकाउंट बनाओगे। मेमोरेंडम का मतलब डबल एंट्री पर नहीं होता, सिर्फ मिसिंग इंफॉर्मेशन के लिए होता है, है ना। और फिर बनाओगे मेमोरेंडम कैश अकाउंट, समझ के बाद भाई। चलिए हम्म, पहले एक बार इसको इतना नोट कर सकते हो, करो नोट, इतना नोट करो पहले। कैश का ओपनिंग बैलेंस है आपका दस हजार, है ना। अच्छा क्लोजिंग भी दस हजार है। आया कितना माल बेच के, cash account debit to sale, cash sales, okay. हाँ जी, कितना आया, नाइन्टी सेवन लाख आया था, नाइन्टी सेवन लाख नकद माल बेच के देखो कितना आया था, नाइन्टी सेवन लाख। और डेटर से कितना आया, cash account debit to debtors, collection, collection from debtors, देखो कलेक्शन फ्रॉम डेटर्स, हम्म, अट्ठाईस लाख बयालीस हजार, तीन जीरो थी ना। चलो अब ध्यान से समझना जरा, ठीक है। हेड ऑफिस को मैंने कितना भेज दिया, head office debit to cash, नहीं भाई रेमिटेड। जो फर्नीचर खरीदा वो तो डायरेक्ट पैसे आ गए, मैंने तो उसमें कुछ करना ही नहीं था, ठीक है, यही तो था। हमने अपने खर्च कितने करे वो देख लो, ब्रांच ने कितने खर्च कर दिए, एक्सपेंसेस पेड बाय ब्रांच आठ लाख बयालीस हजार, एक्सपेंसेस बाय ब्रांच आठ लाख बयालीस हजार। तो ब्रांच करेगा ना एक्सपेंस डेबिट टू कैश। चलो तो ये अब आपका नेट बैलेंस आ जाएगा हेड ऑफिस को जो भेजे करो दस हजार प्लस नाइन्टी सेवन लाख प्लस अट्ठाईस लाख बयालीस हजार, ये हो गया तीन और दो पाँच, एक सौ पच्चीस लाख बावन हजार, एक सौ पच्चीस लाख बावन हजार माइनस के दस हजार माइनस के आठ लाख बयालीस हजार, ये आ गया तीन और दो पाँच, एक सौ सत्रह लाख। चलो भाई बैलेंस आ गया एक सौ सत्रह लाख। लो भाई पकड़ो, हेड ऑफिस को बोलेंगे ये पैसे रखो अपने पास, ठीक है। चलो अब इधर आ जाओ जरा फटाफट, डेटर्स का ओपनिंग बैलेंस है ना कितना, देखो डेटर्स का ओपनिंग बैलेंस देखो कितना है, डेटर्स का ओपनिंग बैलेंस हम्म तीन लाख चौरासी हजार था और क्रेडिट सेल ठीक है तीन लाख चौरासी हजार, debtor debit to sale credit sale है ना, डेटर डेबिट टू सेल कितने इकतीस लाख चालीस हजार। ओके अब ध्यान से बैड डेट्स डिस्काउंट है ना, बैड डेट्स डिस्काउंट एक्सपेंसेस वो कितना है वो देख लो जरा। हाँ जी बैड डेट्स सैंतीस हजार के हैं और रिटर्न्स हैं बैड डेट सैंतीस हजार के, और कस्टमर ने माल वापस कर दिया तो या तो इसी में से माइनस कर देते आप, एक ही बात है। चलिए रिटर्न बाय कस्टमर एक लाख दो हजार। क्लोजिंग बैलेंस देख लो कितना है डेटर्स का क्लोजिंग बैलेंस, हाँ जी नहीं है इसमें, चलो हाँ जी अब डेटर से पैसा कितना आता है, cash account debit to debtors by cash, collection from debtors अट्ठाईस लाख बयालीस हजार है ना, अट्ठाईस लाख बयालीस हजार, ठीक है भाई। चलिए तो अब मेरे पास क्लोजिंग बैलेंस आ जाएगा, करो तीन, तीन लाख चौरासी हज़ार प्लस तीन सौ चौदह लाख, नहीं इकतीस लाख चालीस हज़ार, ये हो गया तीन और दो पाँच, पैंतीस लाख चौबीस हज़ार। ठीक है भाई, माइनस कर दो अट्ठाईस लाख बयालीस हज़ार माइनस एक लाख दो हज़ार सैंतीस हज़ार, ये आ गया पाँच लाख तिरतालीस हज़ार। चलिए देख लो कुछ है तो नहीं गया। अच्छा कैश डिस्काउंट अट्ठावन हज़ार ये रह गया ना, डिस्काउंट टू डेटर्स, ठीक है, तो ये हो गया आपका चार लाख पिचासी हज़ार, ये क्लोजिंग बैलेंस आ गया। चलिए अब क्लोजिंग बैलेंस ले जाऊं, चार लाख पिचासी हज़ार, चार लाख पिचासी हज़ार है ना, ठीक है भाई। और क्या था, रेमिटेंस, रेमिटेंस देखो कितनी आ रही है, रेमिटेंस, हाँ जी रेमिटेंस आ रही है मेरे पास कितनी है, तीन और दो पाँच, एक सौ सत्रह लाख रुपए। तो रेमिटेंस आप दिखाओगे हम्म, एक सौ सत्रह लाख है ना, ये आउटर इनर में लिख लेता हूँ एक मिनट। रेमिटेंस आ जाएगा एक सौ सत्रह लाख, रेमिटेंस आएगा टोटल एक सौ सत्रह लाख, समझ रहे हो, रेमिटेंस आएगा टोटल एक सौ सत्रह लाख रुपए। कैसे, cash sales cash collection minus खर्चे, है ना। कैश सेल्स कितनी है मेरे पास, यही तो है, कैश सेल्स नाइन्टी सेवन लाख है ना, अट्ठाईस लाख बयालीस हजार, तो नाइन्टी सेवन लाख अट्ठाईस लाख बयालीस हजार, ठीक है, माइनस एक्सपेंस बाई ब्रांच कितने हैं, आठ लाख बयालीस हजार, आठ लाख बयालीस हजार।
ठीक है बेटा, चलो हो गया क्लियर। अब फर्नीचर पर आ जाओ जरा। फर्नीचर में क्या कह रहा है वो ध्यान से देखो। फर्नीचर का, अच्छा फर्नीचर का ओपनिंग बैलेंस है 5 लाख, ठीक है, और खरीदा हमने कितना फर्नीचर, ओपनिंग बैलेंस है, हाँ जी, अच्छा ये कहता है फर्नीचर पर 16% का डेप्रिसिएशन है, है ना, और 1 लाख रुपए का फर्नीचर खरीदा कब, 1 जनवरी को, ओके, जिस पर पेमेंट हेड ऑफिस ने करी है, तो 1 लाख रुपए की पेमेंट होगी। हेड ऑफिस क्या करेगा, branch debit to bank for payment of furniture, ठीक है भाई। अब क्लोजिंग बैलेंस, इसको आप एक बार अकाउंट बना लो चाहो तो, या वर्किंग नोट में। ओपनिंग फर्नीचर मेरे पास था, ओपनिंग फर्नीचर कितना था, 5 लाख का, है ना, इस पर डेप्रिसिएशन क्या रेट है देखो, 16% से, 5 लाख पर 16%, 80,000 रुपये का डेप्रिसिएशन आ गया, ठीक है। हमने न्यू खरीदा 1 लाख का, पर ये खरीदा जनवरी में, तो इस पर 3 महीने का आ जाएगा, इस पर 3 महीने का, क्योंकि जनवरी में खरीदा है। तो 1 लाख पर कितना आ गया, 16,000 इंटू 3 डिवाइडेड बाई 12, है ना, 3692, 1 लाख पर 16% है ना, 1 लाख पर 16%, 3 महीने का 3/12, तो ये हो गया 4,000 रुपये। तो टोटल डेप्रिसिएशन कितना आया, ओके, हाँ जी, ये 80,000। तो हमें तो क्लोजिंग बैलेंस चाहिए ना, रिटर्न डाउन वैल्यू कितना आ गया, 4,20,000 और ये 96,000।
तो चार लाख बीस हजार प्लस नाइन्टी सिक्स थाउजेंड कितना आ गई, पाँच लाख सोलह हजार। भाई ओपनिंग फर्नीचर पाँच लाख का था, एक लाख का खरीदा, पाँच लाख पर साल भर का डेप्रिसिएशन, ये जनवरी को खरीदा तो तीन महीने का, तो रिटर्न ऑन वैल्यू लिखोगे पाँच लाख सोलह हजार, पाँच लाख सोलह हजार। बोलो समझ आ गई बात भाई? ठीक है, चलो अब stock, stock reserve, opening stock का कितना है, स्टॉक रिजर्व चेक करो, स्टॉक रिजर्व कितना है आपका, हाँ जी बीस परसेंट ऑन कॉस्ट, यानी one fifth cost, one six of IP. चलिए वन सिक्स्थ ऑफ आईपी फटाफट देखते चले जाओ। उन्नीस लाख अस्सी हजार है, हाँ जी, डिवाइडेड बाई सिक्स, तीन लाख तीस हजार है ना, उन्नीस लाख अस्सी हजार का वन बाई सिक्स। ठीक है, चलो अब यहाँ पर आ जाओ क्लोजिंग स्टॉक। हाँ जी, क्लोजिंग स्टॉक कितने रुपए का, देखो क्लोजिंग स्टॉक दे रखा है मेरे ख्याल से, क्लोजिंग स्टॉक, हाँ जी, अब यहाँ पर क्लोजिंग स्टॉक नहीं दिया तो क्या करोगे, वर्किंग नोट में बनाओगे। हाँ जी, क्लोजिंग स्टॉक अगर आपको नहीं दिया है तो आपको वर्किंग नोट में बनाना पड़ेगा। ठीक है, चलो करो, क्या बनाना पड़ेगा, ध्यान से सुनना जरा, मेमोरेंडम स्टॉक अकाउंट। क्यों बना रहे हैं हम ये, क्लोजिंग स्टॉक निकालने के लिए। और इस बात का ध्यान रखना इनवाइस प्राइस पे बनता है, ये हमेशा किस पर बनेगा, इनवाइस प्राइस पर। यानी सेल अगर साइलेंट है तो आईपी पर है, सेल अगर साइलेंट है तो आईपी पर है, अगर सेल आईपी से ऊपर होती तो मैं आईपी पर लिखता। चलो खैर, ओपनिंग बैलेंस बताओ फटाफट कितना है। ओपनिंग बैलेंस, ओपनिंग बैलेंस है स्टॉक का, हाँ जी, उन्नीस लाख अस्सी हजार। ओपनिंग बैलेंस है उन्नीस लाख अस्सी हजार। हमने कितना भेजा माल, तो गुड्स सेंड टू ब्रांच, देखो जानते जरा, हमने भेजा ब्रांच को माल एक सौ इकतीस लाख अट्ठाईस हजार का, एक सौ इकतीस लाख अट्ठाईस हजार का।
नेट, ठीक है। हमने सेल कितनी कर दी, कैश और क्रेडिट, कैश और क्रेडिट। कैश सेल्स थी 97 लाख की, कैश सेल्स देखो ना 97 लाख की थी। तो साइलेंट है तो ये मान के चलेंगे आईपी पर है, साइलेंट है तो मान के चलोगे आईपी पर है। क्रेडिट सेल इकतीस लाख चालीस हजार, इकतीस लाख चालीस हजार, ठीक है। क्रेडिट सेल देखो जरा, है ना, और वापस कितना कर दिया उन्होंने डेटर्स ने, तो नेट निकाल लेते या तो, हाँ जी, रिटर्न एक लाख दो हजार, रिटर्न फ्रॉम कस्टमर एक लाख दो हजार, ओके। चलिए अब क्या आ जाएगा हमारे पास, ये आ जाएगा क्लोजिंग स्टॉक। करो ये बेटा ओपनिंग स्टॉक दस लाख अस्सी हजार है, ओपनिंग स्टॉक हमारा दस लाख अस्सी हजार। चलो करो एक बार फटाफट। ये आ गया मेरे पास एक सौ तिरतालीस लाख दस हजार माइनस इकतीस लाख चालीस हजार, नाइन्टी सेवन, ये आ गया चौदह लाख सत्तर हजार का क्लोजिंग स्टॉक। ओके चलो ये ले जाओ अब आप चौदह लाख सत्तर हजार, चौदह लाख सत्तर हजार, ठीक है। चलिए ये ध्यान रखना दस लाख अस्सी हजार हो गया। चलिए अब लोडिंग पर आ जाओ। हाँ जी, गुड्स सेंड टू ब्रांच की loading, goods send to branch एक सौ इकतीस लाख अट्ठाईस हजार, एक सौ इकतीस लाख अट्ठाईस हजार, वन बाई सिक्स, तीन और दो पाँच, इक्कीस लाख अट्ठासी हजार, है ना, वन बाई सिक्स। चलिए क्लोजिंग स्टॉक की लोडिंग वन बाई सिक्स चौदह लाख सत्तर हज़ार, यह आ गया दो लाख पैंतालीस हज़ार। हो गए सारे। चलो अब प्रॉफिट निकाल दो बस, आप करो कैलकुलेशन अपने आप करो फटाफट जल्दी से जरा। अच्छा एक मिनट, स्टॉक रिजर्व ये ना वही ओपनिंग बैलेंस आपका दस लाख अस्सी हज़ार है, तो इसका वन सिक्स आ रहा है एक लाख अस्सी हज़ार, ये सही कर लेना। ओके चलिए दस लाख अस्सी हज़ार का वन सिक्स एक लाख अस्सी हो गया क्लियर। चलो अब आप प्रॉफिट निकाल लो अपने आप जल्दी से। चलिए प्रॉफिट आ गया आपका दस लाख छियानवे हज़ार। ओके क्लियर है बेटा? चलो फटाफट एक बार नोट कर लो इसको जल्दी से।